हेलो दोस्तों आज मैं बनाने जा रहे हूं गोभी और सुजी का बहुत ही उनिक नास्ता ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और बहुत ही जल्दी बनके तयार होते हैं तो आप एक बार हमारे तरीके से इस रेश्वी को जरूर ट्राइ करिए आप सब्सक्राइब लोग अष्कार दोस्तों ट्रतिवा कीचन में आप सबकर स्वागते चलिए शुरू करते हैं आज की रेश्वी कि ja यहां पर हमने 200 घ्राम को भी लिया है इसको फूल को भी इसको हमने कट कर लिया है और साथ से दो लियाए अब इसे मिक्सर जार में डालेंगे और यहां पर हमने लिया है लेशून और हरा मेर्च और अधरक इसे भी कट करके हमने डाल दिया है यहां पर हम डालेंगे फ्रेशरी धनिया और इसे आप देख सकते हैं दरदरा पीसकर तयार करना है ज्यादा वारिक नहीं करना है तो यहा यहां पर डालेंगे थोड़ा सा आजवाइन थोड़ा सा कासिम्री लाल मिर्च हल्दी पाउडर यहां पर गरम मसाला थोड़ा सा हींग और स्वाध अनुसार नमक और यहां पर कटा हुआ फ्रेज धर्यां डाल के अच्छे से इन्हें मेक्स कर लेंगे अपर हमारा बेटर बन जालते जाएंगे इसी तरह देख लेजी आपको कैसे डालना है और हमारे पकोड़े यहां पर एक तरफ से हो गए हैं तो अच्छे से हम दोनों तरफ इसे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे और इसे आज बाद जू से चलाते रहेंगे तो आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउ हो चुके हैं अब इन्हें हम निकाल लेंगे इसी तरह हम सारे पकोड़े फ्राइ करके निकाल लेंगे तो आप इसका कलर टेक्चर देखें कितना अच्छा है एक तम क्रीश्पी भी देखने में भी लग रहें कितना क्रीश्पी बनाएं अब इसे हम मॉल आप इसे हम जरूर ट्राइ करिए आप सभी लोग को बहुत पसंद आएगा हमारी रेस्पी आपको कैसी लगी हमें कोमेंट बॉक्स में जरूर बताए यदि चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेर करना ना भूले जले फिर मिलते एक नहीं रेस्पी के साथ तब तक के लिए ठैंक यू बाई बाई